हे गाइस तो कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का एक बार और अनबॉक्स Blade के एक और फ्रेश वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रिंटर्स के बारे में। मेरे पास देख सकते हैं एक प्रिंटर ये है और दूसरा प्रिंटर मेरे पास ये है। ये देख सकते हैं, ये है मेरे पास दूसरा प्रिंटर ये। तो आज हम इन दोनों प्रिंटर्स का कंपैरिजन करेंगे, डिटेल्ड कंपैरिजन करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि कौन सा प्रिंटर बढ़िया है और आपको कौन सा प्रिंटर लेना चाहिए। ना ही सिर्फ हम इन दोनों प्रिंटर की बात करेंगे, इसके अलावा जितने भी प्रिंटर होते हैं सारे प्रिंटर्स के बारे में बात करेंगे और आपके लिए एक बेस्ट प्रिंटर देने की कोशिश करेंगे guys. So guys, without getting any late, let's get started. So guys, बात स्टार्ट करते हैं सबसे पहले प्रिंटर्स के टाइप से। तो जो आप देख सकते हैं मेरे पास जो सबसे पहला प्रिंटर है ये वाला, देखने में तो काफ़ी सुंदर है, देख सकते हैं, देखने में काफ़ी सुंदर लगता है ये वाला प्रिंटर, एचपी का है। तो ये जो कैटेगरी है जिसका, इसका नाम है इंक जेट प्रिंटर। क्या नाम है, ध्यान से सुनिएगा, इंक जेट प्रिंटर। इसमें क्या होता है कि इसका जो बॉडी मिलता है ये वाला, जो दिखने में है जो ये, ये काफ़ी सस्ता मिलता है, पाँच हज़ार रुपये का है, सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार रुपये का है। कितने का है? पाँच हज़ार रुपये का, सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार का है। ओके, दिक्कत क्या है और फ़ायदा क्या है? फ़ायदा ये है कि इसमें जो क्वालिटी मिलता है इतना ज़्यादा मिलता है, आप नोट छाप सकते हो। क्या कर सकते हो? नोट छाप सकते हो, बस नोट का तार नहीं रहेगा, जो नोट में होता है ना वो वाला नहीं मिलेगा, बाकी कलर एकदम वही मिलेगा। क्या समझे? इतना ज़्यादा एक्यूरेट है इसका, मतलब अगर आपको क्वालिटी चाहिए, आपको पैसा से मतलब नहीं है, आपको खाली क्वालिटी चाहिए एकदम ओरिजिनल, भाई ये मिल जाएगा आपको, ये ले लो, मस्त है। हाँ, इससे एक बात है कि आप चाहते हैं कि फ़ोटो प्रिंट करना है तो फिर ये वो वाला मॉडल नहीं है। फ़ोटो प्रिंट करने के लिए इसका एक अलग सा प्रिंटर आता है जो कि स्पेशल फ़ोटो के लिए ही प्रिंटर होता है। लेकिन अगर हम नॉर्मल पेज की बात करें, नॉर्मल पेज की बात करें और उसमें हम कलर प्रिंट अप चाहते हैं या पैसा या नोट छापना चाहते हैं या मतलब कुछ भी ऐसा जो नॉर्मल पेज हो, ए फोर साइज का पेपर हो, ये सब पे, इस तरह के पेपर पे अगर करना चाहते हैं, उस कैटेगरी में मैं बात कर रहा हूँ, ये क्वालिटी में बेस्ट है। इसके जैसा कोई प्रिंटर नहीं कर सकता इसको बीट, मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ गाइस। ओके, तो इसमें खराबी क्या है? तो अगर आपको थोड़ा पैसा से मतलब है तो ये थोड़ा सा महंगा प्रिंटर है। ओके, ये जो प्रिंटर है ना ये थोड़ा सा महंगा है इस मायने में कि इसका जो बॉडी है वो तो सस्ता है, लेकिन इसका जो कार्टेज मिलता है, मैं आपको कार्टेज अगर बोलेंगे तो दिखा दूंगा, अगर होगा तो ये है यहाँ पर, मैं दिखा देता हूँ। ये मैं निकाला यहाँ से, देख सकते हैं, ये जो कार्टेज है इसका, इसको बोलते हैं कार्टेज, ठीक है। ये मिलता है सात सौ आठ सौ रुपये का एक, और इस एक कार्टेज से आप लगभग डेढ़ सौ दो सौ पेज निकाल सकते हैं।
अगर मैं 200 बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ, इस पर लिखा तो है, लिखा तो है 400-500 पेज, ठीक है, लेकिन निकलता है एज़ पर माई एक्सपीरियंस एक सौ डेढ़ सौ निकलता है। तो एक सौ डेढ़ सौ रुपये, एक सौ डेढ़ सौ पेज के लिए आप कितना पैसा पे कर रहे हैं? लगभग सात सौ आठ सौ रुपये, ओके। तो मेरे हिसाब से एक पेज का जो पड़ जाता है इसमें लगभग पाँच रुपये छः रुपये एक पेज का पड़ता है प्रिंटिंग, ठीक है। तो ये महंगा है, अगर आपको क्वालिटी चाहिए तो फिर ये बहुत अच्छा है। हाँ, एक चीज़ और, इस पे जो आपका इनिशियल कॉस्ट आ रहा है इस प्रिंटर पे, जो इस बॉडी के लिए खर्च कर रहे हैं, सिर्फ पाँच हज़ार है। तो कहीं ना कहीं कुछ कंपनियां हैं, मतलब कुछ क्या बहुत हैं, जो ऐसा इतिहास में भी है कि वो जो मतलब कैमरा था एक, ठीक है, एक कैमरा का कंपनी था, वो क्या किया कि कैमरा बेचा सस्ता, उसका रील महंगा बेचा। एक कंपनी था Blade का, वो कुछ वो सस्ता बेचा, फिर Blade पे पैसा पकड़ लिया, समझ में आ रहा है। उसी तरह ये जो प्रिंटर है, ये वाला इंकजेट, इसमें ये सस्ता मिलता है और इस पे पकड़ लेता है दाम। तो ओवरऑल बात वही है, सिंपल सी बात ये है कि ये क्वालिटी में अच्छा है लेकिन महंगा है। लॉन्ग टर्म अगर आपको यूज़ करना है तो फिर ये महंगा पड़ जाएगा, क्योंकि शुरू का जो पाँच हज़ार है लगभग पाँच कार्टेज में ही आपका पाँच हज़ार दस हज़ार के आसपास हो जाएगा। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? पाँच कार्टेज खरीदा, पाँच महीना पाँच हज़ार रुपया आ गया, अब हो गया दस हज़ार प्रिंटर का दाम। पाँच महीना एक साल और यूज किए, महंगा पड़ते जाएगा। तो ये मतलब नहीं है ठीक आपके लिए। मैंने क्यों खरीदा, क्यों खरीदा? इसीलिए खरीदा क्योंकि मेरे जैसा मुझको उस टाइम पे गाइड करने वाला नहीं था। हम लोग डायरेक्टली गए दुकान पे, बोले प्रिंटर चाहिए, उसका एक ही पीस बचा था इस मॉडल का, दे दिया। उसको अपना बेचने का था, बेच दिया, मेरा काट लिया, ठीक है, समझ में आया। इसलिए जबकि मुझे क्वालिटी उतना ज़्यादा नहीं चाहिए था, मुझे खाली ये चाहिए था सस्ता पड़े, प्रिंटर में हम प्रिंट कर सकें, मतलब काम चल जाए, स्कूल का प्रोजेक्ट वगैरह ये सब बनाना था और नॉर्मल सा प्रिंटिंग करना था, ओके। अब एक चीज़ और है, इसमें क्या होता है ना कि अगर आप प्रिंट नहीं कर रहे हैं, अगर नहीं कर रहे हैं, सूख भी जाता है ये, ठीक है। अगर ये स्टिकर इधर चिपका हुआ है, यहाँ से उखाड़ना नहीं है, ये चिपका हुआ है, कंपनी का डायरेक्ट है तो भाई चलता है, अगर यूज़ नहीं कर रहे हैं सूख भी जाता है। तो अगर आप वैसे व्यक्ति हैं जो महीना में एक दो पेज निकालते हैं, या मतलब दो महीना में एक दो पेज पाँच पेज निकालते हैं, उतना नहीं काम, तो फिर आपके लिए प्रिंटर नहीं है, सूख जाता है, बेकार हो जाएगा ये, ठीक है। तो थोड़ा ध्यान से करिएगा, ये मत लीजिएगा, यहाँ पे ज़्यादा महंगा पड़ता है ये, ठीक है। अब मैं इसको साइड करता हूँ, इस प्रिंटर को मैं अब साइड करता हूँ, ओके। अब मैं आपको दूसरा प्रिंटर दिखाता हूँ। जो दूसरा प्रिंटर है मेरा वो है ये वाला, ठीक है। ये प्रिंटर ध्यान से देखिए कैसा दिखता है, थोड़ा सा उससे देखने में बड़ा है, ठीक है, थोड़ा सा देखने में बड़ा है, देख सकते हैं। और ऊपर से कुछ ऐसा है, ये देख सकते हैं कुछ ऐसा है, और ये देख नीचे से देखने में ऐसा है। यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं, ये वाला, ये है INK TANK Printer. क्या समझ में आया?
INK TANK Printer. पहला कौन सा था? इंक जेट था, इंक जेट था। ये क्या है? INK TANK Printer है। इसमें एक टैंक है इंक का। ओके, समझ में आ चुका है। Epson का है, मॉडल कौन सा है? L three one double zero. कितने का है भैया ये प्रिंटर? दस हज़ार रुपये का है, सिर्फ दस हज़ार का। हाँ, दस हज़ार रुपया का है। ओके, तो इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। ये मैंने यहाँ रखा है, ये देख सकते हैं, ये मैंने यहाँ रखा है। इसके बारे में मैं, मैं आपको बताता हूँ। ये है INK TANK Printer. इसमें क्या होता है, टैंक मिलता है, ऐसा ऐसा कलर का डब्बा मिलता है। उस कलर के डब्बे को इसके इंक में डाल देना होता है, डाल दिया, ठीक है। इसका जो पेज का जो पैसा निकलता है कि एक पेज Print करेंगे तो कितना पैसा लगेगा, ये पचास मतलब चालीस पैसे, तीस पैसे, चालीस पैसे, ऐसा समझ में आ रहा है। पैसा की बात कर रहा हूँ, रुपया की बात नहीं कर रहा हूँ। उसमें एक पेज का पाँच छः रुपया लग रहा था, इस प्रिंटर में एक पेज का तीस पैसा चालीस पैसा लग रहा है, इवन एक रुपया से कम लग रहा है। समझ में आया? तो ये प्रिंटर जो होता है ये सस्ता होता है लॉन्ग टर्म के लिए भी, शॉर्ट टर्म के लिए भी, क्योंकि इसका जो बॉडी है ये वाला, ये मिला है सिर्फ और सिर्फ कितने का मिला है? दस हज़ार रुपये का मिला है। क्या इसमें Wifi है क्या? Wifi नहीं है। तो अगर आप, फिर से मैं वही बोलना चाहूँगा, अगर आपको योगा करने वाला लैपटॉप नहीं चाहिए, समझ में आ रहा है, मेरा जो है स्टाइल वाला है, तो भाई आपको पैसा भी ज़्यादा देना पड़ेगा, बेकार हो जाता है वो, ठीक है। लेकिन बहुत लोगों का क्या है कि Wifi का ज़रूरत होता है, दुकान में है, ओके, Print करना है, तार वार का है, तो उनको Wifi का भी ज़रूरत पड़ता है। तो उसके लिए एक और मॉडल है जो कि चौदह पंद्रह हज़ार रुपये का मिलता है, वो आप ले सकते हैं। बिना Wifi का अगर आपको घर में काम करना है, ज़्यादा उतना लोड नहीं है, तो आपको क्या करना चाहिए, ये सीधा सीधा दस हज़ार रुपये का लेना चाहिए। प्रिंटिंग के क्वालिटी में उतना डिफरेंस नहीं आता है, इसीलिए अगर आपको खाली Wifi चाहिए एक टेक्नोलॉजी के लिए तो आप पाँच हज़ार देना चाहेंगे तो आप दे सकते हैं। मेरी मत में मैंने नहीं दिया, मैंने अपने होम यूज़ के लिए इसको ख़रीदा है और ये सिर्फ और सिर्फ दस हज़ार रुपये का है और ये बहुत ही अच्छा है। क्यों अच्छा है? एक तो सस्ता पड़ता है, दूसरा क्वालिटी भी ठीक ठाक है, All in one printer है, Scan भी होता है, ठीक है, Scan भी होता है, रंगीन प्रिंटिंग भी करता है। दोनों प्रिंटर वैसा ही था, इंकजेट वाला भी मेरा All in one था, ये भी All in one है, सब कुछ होता है, Scan भी होगा, Print भी होगा, कलर भी होगा, ब्लैक एंड वाइट भी होगा, दोनों में होगा। भाई डिफरेंस क्या है, क्यों ले ये, क्यों नहीं ले वो वाला? वो वाला में एक पेज का पाँच रुपये पड़ता है Print करने का, ये वाले में एक पेज का तीस चालीस पैसा पड़ता है, सस्ता पड़ता है, और भी कम पड़ता ही होगा, और भी कम पड़ता होगा, काफ़ी ज़्यादा सस्ता है। इंक खरीदना है मतलब बहुत कम में हो जाता है, वो भी डाल दीजिए, और सूखने उखने का इसमें ज़्यादा दिखता नहीं है, सूखेगा ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक ठाक चलता है। इंक यूज़ करना है, दुकानदार हैं, धड़ल्ले से यूज करिए, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत पेज निकलता है, दो दो लाख लोग पेज निकाल करके, मैंने बात किया दुकान वाले से, वो लोग यूज़ करके बैठे हुए हैं।
इसमें प्रॉब्लम है क्या कुछ? हाँ, थोड़ा सा एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि इसका जो थोड़ा सा जो बॉडी का अगर आप क्वालिटी बोलेंगे ना कि इंकजेट के जैसा स्ट्रॉन्ग दो हमको, लोहा भी अगर आप दे देंगे ना, मैं आपको लोहा भी अगर दे दूं तो तोड़ने वाले रहेंगे तो तोड़ देंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप किसी चीज़ का केयर करेंगे, अच्छे से रखेंगे, तो प्लास्टिक का भी रहेगा तो अच्छे से रहेगा। बहुत लोगों को देखे होंगे कि उनके पास मोबाइल रहता है, तोड़ ही लेते हैं चाहे कितना स्क्रीन गार्ड लगा लें। और कुछ लोग होते हैं कि उनके पास मोबाइल जो होता है वो भी ठीक ठाक से रखते हैं, भले चाइनीज़ मोबाइल हो, किसी के पास सैमसंग हो वो भी टूटा है, किसी के पास चाइनीज़ हो वो भी ठीक रहता है। कहने का मतलब है आपके केयर पे है, अच्छा से रखेंगे तो अच्छा से काम करेगा, आप उसका इज्जत करेंगे तो वो आपको इज्जत करेगा। समझ में आ रहा है? तो ये है। अब हम बात करते हैं तीसरे प्रिंटर की, जो कि है Laser Printer, ठीक है। हम बात कर रहे हैं Laser Printer की। उसमें क्या होता है कि स्पीड बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, स्पीड बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन उसका दिक्कत यह है कि उसमें जब Print करेंगे ना तो उसका कार्टेज डिफरेंट टाइप का होता है। उसमें जो होता है वो ऐसा होता है, एक लंबा सा होता है, उसका कुछ नाम है, मैं बता दूंगा क्या होता है। तो उसमें क्या होता है कि जब पेज पे Print करेंगे तो वो उड़ने लगता है कुछ दिनों के बाद, साल के बाद, मतलब ऐसे करेंगे तो हो सकता है कि वो उड़ जाए, थोड़ा सा दिक्कत वहाँ पे ये है। वो आप अगर आपको ऐसा Print करना है जो आपको सदियों मतलब कुछ साल तक रखना है, हमेशा के लिए रखना है, तो फिर वो प्रिंटर से Print मत कीजिएगा। अगर आपको मतलब कुछ दिन तक नहीं रखना है, एकदम से बस यूज किया कोई दिक्कत नहीं है, बस Print किया काम हुआ फेंका उधर पेज को, कोई दिक्कत नहीं है, तो वैसे में Laser Printer को यूज़ करना है। अगर आप दुकानदार हैं, आपके लिए स्पीड बहुत ज़्यादा मायने रखता है, तो फिर Laser Printer ले सकते हैं। स्पीड बहुत होता है, मान लो कस्टमर बहुत सारे आ रहे हैं और आपका प्रिंटर से ये प्रिंटर से स्लो स्लो Print हो रहा है, दस लोग लाइन में बैठे हैं, तब तक पता चला कि नहीं इंतज़ार कर सकते हैं, उधर दूसरे जगह ग्राहक भाग गए, तो वो दिक्कत हो जाता है। इसके लिए दुकानदार हैं, Laser Printer लीजिएगा, नहीं तो फिर आकर के आप बोलेंगे अनबॉक्स Blade को, भैया भैया तुम तो बेकार खरीदवा दिए यार, मेरा सारा कस्टमर ही भाग रहा है, स्लो प्रिंटर है। मैं आपको ध्यान से बोल रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा क्या बोल रहा हूँ। अगर आप दुकानदार हैं, Laser Printer लीजिएगा, क्योंकि उसमें स्पीड होता है और स्पीड मायने रखता है, क्योंकि आपके कस्टमर्स भाग सकते हैं। सो गाइज क्या समझ में आया कि Laser Printer का दाम जो होता है थोड़ा सा ज़्यादा होता है इनके मुकाबले, लगभग पंद्रह हज़ार अठारह हज़ार के आसपास मिल जाएगा। तो भाई उतना तो इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा अगर आप दुकानदार हैं। होम यूज़ के लिए INK TANK Printer बेस्ट है, ये वाला, ये वाला प्रिंटर बेस्ट है, INK TANK Printer है, ये बेस्ट है, Epson कंपनी का है, इसका लीजिएगा। अगर आपको क्वालिटी चाहिए, पैसे से कोई मतलब नहीं है, कुछ भी मतलब पैसे से मतलब ही नहीं है, तो फिर ये वाला प्रिंटर लीजिएगा। कौन सा है? INK jet Printer. क्वालिटी चाहिए भैया, नोट छापना है, ये लेना है, ठीक है।
लेजर कौन लेगा? दुकानदार लेगा। समझ में आ गया? तीनों क्लियर हो गया। तीनों प्रिंटर अच्छा है, डिपेंड करता है कि आपका यूज़ क्या है। आपको दुकान में काम करना है, आपको पर्सनल यूज़ करना है, आपके लिए क्वालिटी इंपॉर्टेंट है। तो क्वालिटी के लिए इंकजेट लेंगे, अपना यूज़ के लिए ये लेंगे, काम चलाओ, चलेगा एकदम मस्त। दुकान में है, स्पीड चाहिए, लेजर लेंगे। प्राइसेस सबको आपको पता चल गया, लिंक सबका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अपने अकॉर्डिंग मेरी समझ से जो भी बेस्ट होगा उसका लिंक डाल दूंगा, क्योंकि यहाँ पे हम क्या बिल्ड कर रहे हैं, रिलेशनशिप, एक ट्रस्टवर्दी रिलेशनशिप, जिसमें कि व्यूअर्स का और मेरा सामान बिकने से ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है कि आपके लिए आपको एक सही प्रोडक्ट मिल पाए, और सबसे ज़रूरी बात एक विश्वास बन सके, क्योंकि मुझे अच्छा काम करने में अच्छा लगता है और ये बहुत कम लोगों में देखने को आपको मिलेगा। बाकी लोग खाली मतलब बस बेचने से मतलब होता है, कुछ भी चलो भाई अपना इनकम आना चाहिए, अपना पेट भरना चाहिए, ऐसा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि मेरे पास पैसे कमाने के लिए बहुत सारे सोर्सेज हैं, खाली यही धंधा नहीं है। इसी के लिए क्या होता है कि मैं सच बोल पाता हूँ, मुझे एक जगह से उतना ज़्यादा ये होता नहीं है कि भाई यहीं से पेट चलाना है तो कुछ भी करके बेचो, ऐसा नहीं है। रियल चीज़ें बात करते हैं इसीलिए, ठीक है। ओके गाइस, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से कोई भी क्वेरी हो या कोई भी क्वेश्चन हो, सजेशन हो, कमेंट कर दीजिएगा, मैं रिप्लाई करने की कोशिश ज़रूर करूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, शेयर करिए, दोस्तों में भेजिए, फैमिलीज़ में भेजिए, ताकि वो लोग भी एक सही प्रिंटर का चुनाव कर सके गाइस। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अंत में बोलूँगा कि चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली यूजेज के लिए अच्छे अच्छे चीज़ें हम यहाँ पे देखते हैं। ओके गाइस, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए देखते रहिए और सीखते रहिए।